देखो बच्चों, हम लोग जो टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, इस टॉपिक का नाम है परमुटेशन कॉम्बिनेशन एंड Probability. देखो ऐसा है, वैसे तो ये दोनों अलग-अलग टॉपिक हैं। एक टॉपिक है परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन और दूसरा टॉपिक है Probability. दोनों अलग-अलग टॉपिक हैं, लेकिन मैं इन दोनों को एक साथ पढ़ाता हूँ क्योंकि इन दोनों में बहुत सारी सिमिलरिटीज़ हैं और दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत बड़े टॉपिक हैं और iit JEE में इनका बहुत ज़्यादा वेटेज भी है, है ना। तो हालांकि परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन ये 11 क्लास का पार्ट है और अगर हम थोड़ा एक्स्ट्रा सीख लें तो हम Probability भी सीख जाएंगे, जो कि मेजर पोर्शन उसका 12 क्लास में है। हालांकि एनसीईआरटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग थोड़ा सा Probability 11th में भी है और मेजर पोर्शन ऑफ Probability जो है वो 12th में है। तो ये दोनों टॉपिक हम एक साथ पढ़ेंगे और दोनों बहुत बड़े टॉपिक हैं, बहुत अच्छा वेटेज है। तो बता दूं मैं आपको, ये दोनों टॉपिक वैसे काफ़ी टफ माने जाते हैं। परमुटेशन, कॉम्बिनेशन और Probability, ये दोनों ही टॉपिक जो हैं ये काफ़ी टफ माने जाते हैं। लेकिन अगर हम थोड़ा लॉजिक लगाएं और थोड़ा ध्यान से इसको पढ़ेंगे तो ये टॉपिक काफ़ी इजी भी है। तो पढ़ने के बाद, मुझसे पढ़ने के बाद आप ये फील करोगे ये दोनों टॉपिक बहुत इजी हैं और काफ़ी लॉजिकल हैं और दोनों में काफ़ी सिमिलरिटीज़ हैं और इनको आसानी से हम कर सकते हैं। बस जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे आपको स्टेप बाय स्टेप आगे चलते जाना है और सोचते जाना है, थिंक करना है। तो मैं आपको बताऊंगा कैसे थिंक करना है, ठीक है। देखो, जैसे हम लोगों का टॉपिक है परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, ये एक टॉपिक है और दूसरा टॉपिक है Probability, ठीक है, Probability. तो हम लोग इन दोनों टॉपिक को एक साथ पढ़ेंगे कंबाइन करके। देखो, जैसे इसमें कुछ टर्म आ रहे हैं, परमुटेशन, कॉम्बिनेशन, Probability. ये टर्म क्या होंगे, इनके मतलब हम अभी तुरंत नहीं सीख पाएंगे, है ना। दो तीन लेक्चर के बाद हम इनके मतलब को समझ पाएंगे अच्छे से कि आखिर परमुटेशन का मतलब क्या होता है, कॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है, Probability का मतलब क्या होता है, इन टर्म के मतलब क्या होते हैं, ये हम थोड़ा थोड़ा सा एक दो लेक्चर के बाद इसको सीखेंगे। देखो, अभी मैं आपको क्या बताता हूं, एक्चुअली क्या है, ये जो टॉपिक है परमुटेशन कॉम्बिनेशन, ये बहुत रियल लाइफ से कनेक्टेड है, बहुत रियल लाइफ से जुड़ा हुआ टॉपिक है। रियल लाइफ से कैसे जुड़ा है? जैसे क्या होता है, रियल लाइफ में बहुत सी ऐसी जगह आती हैं जहां पर हमें चीज़ों की काउंटिंग करनी पड़ती है, चीज़ों को गिनना पड़ता है। तो आप सोच रहे होगे यार काउंटिंग में कौन सी बात है, हम तो बचपन से काउंटिंग करते आ रहे हैं। हाँ ठीक है, आप बचपन से काउंटिंग करने आ रहे हैं, कोई शक वाली बात नहीं, लेकिन कई जगह क्या होता है, काउंटिंग काफ़ी टफ होती है, उसको करना आसान नहीं होता है। तो ये टॉपिक यही हमको सिखाता है कि आखिर चीज़ों को काउंट कैसे किया जाए, कि बहुत ज़्यादा अगर हमारे पास चीज़ें हैं तो काउंट कैसे किया जाए। देखो, जैसे मैं आपको एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे क्या होता है, मान लो फॉर एग्जांपल हमने कहा कि मेरे पास one two three four five, five straight lines हैं पैरेलल, और एक और स्ट्रेट लाइंस है इनके परपेंडिकुलर वन टू थ्री फोर, ये फोर स्ट्रेट लाइंस हैं, है ना। ये फाइव स्ट्रेट लाइंस आपस में पैरेलल और ये फोर स्ट्रेट लाइंस आपस में पैरेलल और ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर। अब जैसे मैंने कहा कि इनसे टोटल कितने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बनेंगे, तो देखो जैसे वन टू थ्री फोर, फिर देखो वन टू थ्री फोर, फिर one two three four, one two three four, one two three four. तो टोटल कितने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बने सोचो। देखो four plus four plus four plus four plus four, मतलब फोर इंटू फाइव मतलब ट्वेंटी। तो टोटल पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो है वो ट्वेंटी हो गए। अब ये जैसे पांच थी, ये चार थी, इनका नंबर बदल सकता है। हो सकता है ये सौ लाइनें होती, ये दो सौ लाइनें होती, तो हम वन बाय वन तो काउंट करते नहीं, अगर एक एक करके काउंट करते तो बहुत समय लगता। तो हमने क्या सीखा, हमने ये देखा कि भाई ये फोर हैं और ये फाइव है, तो फोर इंटू फाइव कितना हो गया, ट्वेंटी। एक्चुअली फोर को जब हम फाइव टाइम्स ऐड कर रहे हैं तो इसका मतलब फोर इंटू फाइव। अच्छा ऐसा भी कर सकते हैं, ऐसे काउंट करते, देखो फाइव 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 ऐसे भी काउंट कर सकते थे, five plus five plus five plus five, तो मतलब क्या हुआ फाइव इंटू फोर, ये भी ट्वेंटी। मतलब ये जो हम मल्टीप्लाई करते हैं, एक्चुअली मल्टीप्लिकेशन भी एक टाइप का एडिशन होता है। जैसे हमने कहा कि भाई फोर को फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करना मतलब फाइव इंटू फोर, या फाइव को फोर टाइम ऐड करना मतलब फाइव इंटू फोर, एक ही बात है। तो ये जो हमारा एडिशन होता है ये भी एक प्रकार का मल्टीप्लिकेशन होता है। हम कई बार इस बात को फील करते हैं, कई बार नहीं करते, ठीक। तो जैसे क्या हुआ कि अगर ये डाटा बहुत ज़्यादा होता, मतलब बहुत सारी लाइंस ऐसी होती, बहुत सारी लाइंस ऐसे होती, उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना होता, तो हम इंडिविजुअली काउंट नहीं करते, हम क्या करते, मल्टीप्लाई करते, है ना, हम उनको मल्टीप्लाई करते, ठीक है। जैसे मान लो आपकी क्लास है, आपकी क्लास में वन टू थ्री फोर, है ना, मान लीजिए आप खड़े होते हैं सामने, तो आपकी क्लास में फोर कॉलम्स हैं, मान लीजिए फोर कॉलम्स हैं ऐसे करके, है ना, और एक कॉलम में मैंने मान लिया टोटल दस बच्चे बैठे हैं। मान लीजिए एक कॉलम में दस बच्चे बैठे हैं, इसमें भी दस बच्चे बैठे हैं, इसमें भी दस बच्चे बैठे हैं और इसमें भी दस बच्चे बैठे हैं। तो टोटल फोर कॉलम है, एक कॉलम में दस बच्चे बैठे हैं, तो टोटल बच्चे कितने हो गए, टेन इंटू फोर। टोटल बच्चे कितने हो गए, टेन इंटू फोर का मतलब फोर्टी, टोटल फोर्टी बच्चे हो गए आपकी क्लास में, ठीक।
तो आप क्या कर रहे हो, वन बाय वन काउंट नहीं कर रहे हो, बल्कि आप उनको मल्टीप्लाई करने के बारे में सोच रहे हो। ये चीज आपको नेचर ने सिखा दी अपने आप ही। जैसे ये बात मैं अगर तुमको नहीं बताता तब भी तुम इतनी बात जानते थे कि भाई ऐसा कर लो तो आंसर आ जाएगा, है ना। भाई ये बात तुमको मैंने बताई, अच्छी बात है, लेकिन इससे पहले भी तुम ये बात जानते थे यार इसमें कौन सी नई बात है, मल्टीप्लाई कर लो आंसर आ जाएगा, क्यों वन बाई वन गिनो, है ना। तो बस यही टॉपिक है ये, इसको हमें समझना है। देखो क्या है, जैसे इस टॉपिक में जो सबसे पहला कॉन्सेप्ट आता है, ये कॉन्सेप्ट आता है जिसे हम कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन, है ना, मल्टीप्लिकेशन। इस टॉपिक का सबसे पहला कॉन्सेप्ट आता है, क्या बोलो, प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन। एक्चुअली हम अभी जो कर रहे हैं ना, ये प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन ही कर रहे हैं, और ये काम हम करते हैं, ये काम हम बहुत सी जगहों पर करते हैं। वो अलग बात है कि हम उसका नाम नहीं जानते थे। तो अभी जो हम कर रहे हैं एक्चुअली ये प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन ही कर रहे हैं एक तरीके से, है ना। देखो कैसे क्या होता है, देखो प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन क्या कहता है, देखो ये क्या कहता है। मैं फिर अपनी बात को एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं, मैं अपनी बात को एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं। जैसे मान लो आप किसी जगह ए पर खड़े हैं और आपको ए से बी जाना है, और ए से बी जाने के मान लीजिए चार अलग-अलग रास्ते हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक। पहले आपको ए से बी जाना है और ए से बी जाने के चार अलग-अलग रास्ते हैं। इसके बाद क्या करना है, आपको बी से सी जाना है, और मान लो बी से सी जाने के तीन अलग-अलग रास्ते हैं। मान लो ये है ए और ये रास्ता है बी और ये रास्ता है सी। तो अब मान लो फाइनली आपको जाना था ए टू सी, मान लो आपको ए से स्टार्ट करके सी पर जाना था, लेकिन अब अगर आपको ए से सी जाना है तो आप सीधे नहीं जा सकते, पहले आप ए से बी जाएंगे फिर बी से सी जाएंगे, ये हमारी मजबूरी है। पहले हम ए से बी जाएंगे फिर बी से सी जाएंगे, ये हमारी मजबूरी है। और जाना है कुल मिला के हमें ए से सी। तो क्या हुआ देखो, ए से सी जाने के टोटल डिफरेंट वेज, रास्ते, ए से सी जाने के टोटल डिफरेंट वेज कितने हो गए, देखो ध्यान दो, ए से सी जाने के total different ways, total different ways, देखो जैसे मान लीजिए हमने यहां से वन रास्ता लिया और यहां से ए लिया, तो एक रास्ता हो गया वन ए, यहां से वन यहां से ए, फिर एक रास्ता हो गया वन बी, फिर एक हो गया वन सी, वन को पकड़ा ए, वन को पकड़ा बी, वन को पकड़ा सी, फिर हमने देखो टू को पकड़ा तो टू ए, सेकेंड रास्ता देखो क्या हो गया टू बी, फिर देखो क्या हो गया टू सी, फिर देखो क्या हो गया मान लो थ्री ए, फिर क्या हो गया मान लो थ्री बी, फिर क्या हो गया थ्री सी, फिर देखो क्या हो गया फोर ए, फिर हो गया फोर बी, और देखो ये हो गया फोर सी। तो वन को लेकर के तीन रास्ते बने, टू को लेकर भी तीन रास्ते बने, थ्री को लेकर तीन बने, फोर को लेकर तीन बने। तो टोटल देखो ये एक रास्ता, ये एक रास्ता, ये एक, ये एक, ये एक, इस तरह से टोटल रास्ते जो बने वो थ्री इंटू फोर मतलब ट्वेल्व बने। टोटल रास्ते कितने बने? ट्वेल्व। मतलब यहां से यहां तक जाने के चार रास्ते, यहां से यहां तक जाने के तीन रास्ते, तो फोर इंटू थ्री आंसर क्या आ गया ट्वेल्व। इसी को कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन। और इस जो हमने आपको एग्जाम्पल दिया, अब मैं इस एग्जाम्पल को एक रूल में बदल देता हूं, एक फार्मूले में बदल देता हूं। क्या फार्मूला? ऐसा समझो कि आपको दो काम करने थे, फाइनली करना तो वो एक काम था, ए से सी जाना था, लेकिन उस ए से सी जाने में भी दो अलग-अलग काम थे। क्या? पहले आप ए से बी जाएंगे, फिर आप बी से सी जाएंगे, है ना। तो कुल मिला के आपको करना एक काम था, लेकिन वो हमारी मजबूरी थी, वो अकेला काम ही दो टुकड़ों में बटा हुआ था, ए से बी, बी से सी। तो कुल मिला के हमें दो काम करने थे, क्या? ए से बी जाना है और बी से सी जाना है, है ना। ए से बी जाने के चार अलग-अलग रास्ते हैं और बी से सी जाने के तीन अलग-अलग रास्ते हैं। तो टोटल रास्ते कितने हो गए? फोर इंटू थ्री मतलब ट्वेल्व। हम इसको ऐसा समझें कि मान लो ए से बी जाना एक काम था और उस काम को करने के चार तरीके थे, और बी से सी जाना ये एक दूसरा काम था, उस काम को करने के तीन तरीके थे। तो काम करने के टोटल तरीके कितने हो गए? फोर इंटू थ्री बराबर ट्वेल्व। मतलब इसको हम एक रूल में बदल सकते हैं, इस अपने एक एग्जाम्पल को। क्या रूल? हमने कहा मान लो आपको दो काम करने हैं, एक काम है ए से बी जाना, दूसरा काम है बी से सी जाना। तो ए से बी जाना जो कि एक काम था, इस काम को करने के मान लीजिए आपके पास एम वेज है, एम, एम वेज है, और मान लीजिए दूसरा काम है उसे करने के एन वेज हैं, तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे? एम इंटू एन। अब यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो दो काम आपको करने हैं वो दोनों काम जब एक काम कंप्लीट हो जाएगा फिर दूसरा काम किया जाएगा, एक साथ नहीं। जैसे पहले आप ए से बी पहुंचे, फिर आप बी से सी जाने के बारे में सोचेंगे।
तो दो काम हैं जिनमें से एक काम पूरा हो जाएगा, फिर दूसरा काम करने के बारे में सोचेंगे या करेंगे, ठीक। अच्छा, ये काम तीन भी हो सकते थे, एक काम, दो काम, तीन काम। जैसे मान लो हमें सी के आगे और कहीं जाना होता डी तक, तो फिर देखना पड़ता। तो उन सब केसेस में करना मल्टीप्लाई है। जैसे मान लो दो काम है, तीन काम है, चार काम है, बीस काम है, पचास काम है या एक लाख काम है। एक काम को करने के एम वेज हैं, दूसरे काम को करने के मान लीजिए एन वेज हैं, तीसरे काम को करने के मान लीजिए पी वेज हैं। तो टोटल काम करने के तरीके क्या होंगे, M into N into P into and so on करते जाएँगे मल्टीप्लाई, है ना। तो ये अपने आप में देखो एक रूल हो गया, एक प्रिंसिपल बन गया, जिसको हम कहते हैं फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन। अब यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि एक काम पूरा होगा तब दूसरा काम होगा, दूसरा पूरे होने के बाद तीसरा होगा। अच्छा, एक बात और ध्यान दो, ऐसे एज यूजुअल आप सोचो, ज़्यादा परेशान मत हो, ज़्यादा टेंशन ना लो इस टॉपिक में, मतलब बिल्कुल धीरे धीरे आराम से प्यार से सोचना है, है ना। बहुत जल्दबाजी करेंगे तो समस्या में पड़ जाएंगे। बिल्कुल धीरे धीरे सोचना है, स्टेप बाय स्टेप, है ना। आगे चल के जल्दबाजी भी कर सकते हैं, पहले कुछ बेसिक बातें सीख लें। देखो ध्यान दो, जैसे आप प्रैक्टिकली सोचो, मान लो ए से सी जाना है, तो ये टोटल रास्ते बारह हैं, इनमें से कोई एक रास्ता पकड़ोगे, या तो आप ये पकड़ोगे या ये पकड़ोगे या ये पकड़ोगे या कोई भी एक रास्ता पकड़ोगे आप और ए से सी पहुंच जाओगे। तो काम किया जाता है किसी एक तरीके से, लेकिन ये यहां पर पॉसिबिलिटी ढूंढी जाती है कि भाई काम को कितने तरीकों से कर सकते हैं, करते नहीं हैं। अब जैसे मान लो आपको ए से सी जाना है, तो आप इन बारह रास्तों से अलग-अलग जाके थोड़ी देखोगे कि पहले इससे गए, अब इससे जाएंगे, अब इससे जाएंगे, ऐसा नहीं करोगे। आप जाओगे किसी एक तरीके से, इन बारह रास्तों में से कोई आप एक रास्ता पकड़ लोगे, ए से सी पहुंच जाओगे। लेकिन यहां पर हमसे पूछा जाता है कि काम करने के तरीके कितने होंगे, यह नहीं पूछा जाता है कि आप काम कैसे करोगे, कि भाई आप ए से सी जाओगे, कैसे जाओगे, ठीक है हम पहुंच जाएंगे। तो यहां पर हमसे पूछा जाता है total number of ways of doing that particular work, है ना। Total number of ways of doing that particular work, मतलब वो स्पेशल काम करने के आपके टोटल कितने वेज हैं, ये हमसे पूछा जाएगा। तो वो हमको सारी पॉसिबिलिटी निकालनी होती है कि भाई काम को कितने तरीकों से कर सकते हैं, है ना। तो यही अपना रूल है क्या, फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन। पहली बात ध्यान रखना है क्या, कि एक काम पूरा होने के बाद दूसरा काम किया जाएगा, दूसरा होने के बाद तीसरा काम किया जाएगा, एंड सो ऑन। दूसरी बात ये, हम यहाँ पर काम करने के टोटल वेज निकालते हैं, हालांकि काम किया जाता है किसी एक तरीके से। ये बारह रास्तों में से कोई एक रास्ता पकड़ के आप ए से सी पहुंच जाओगे, लेकिन पॉसिबिलिटी ढूंढी जाती है आखिर ये बारह रास्ते होंगे कौन-कौन से। ये बात यहाँ इंपॉर्टेंट है। देखो तो रूल क्या कहता है, रूल कहता है इफ वन जॉब, एक काम, is done by M ways, एक तरीके से एम तरीकों से किया जाता है, and second job is done by N ways, ठीक है। If one job is done by M ways and second job is done by N ways and third job, third job is done by L ways, मान लीजिए एल है, and so on, then total number of ways of doing, total number of ways of doing, of doing all works, total number of ways of doing all works, ठीक है, वन आफ्टर दी अनदर, मतलब टोटल कितने तरीके होंगे काम को करने के, एक के बाद एक। अगर हम कामों को एक के बाद एक करें तो क्या होगा, देखो M into N into L and so on, मतलब हमें काम करने के तरीकों को करना है मल्टीप्लाई, हमें सारे के सारे काम करने के तरीकों को मल्टीप्लाई करना, मतलब जितने काम है सारे करने हैं, कंपलसरी है कि दो काम है या तीन काम है या चार काम है, जितने काम है सारे करने हैं, और दूसरा काम पहला पूरा होने के बाद होगा, तीसरा काम दूसरा पूरा होने के बाद होगा, एंड सो ऑन, ये प्रोसेस बढ़ता जाएगा। तो जितने भी काम हैं उन सबके करने के तरीकों को क्या करना होता है, मल्टीप्लाई। ये हमारा है प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन, और ये हम पहले से यूज करते आ रहे हैं, ऐसा नहीं कि मैंने पहली बार बताया, वो अलग बात है, एक रूल की फॉर्म में आपके दिमाग में ये नहीं था, है ना, तो ये हम पहले से ही करते आ रहे हैं। देखो ध्यान दो, प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन। देखो एक और इसमें रूल आता है अगला, जिसे हम कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ एडिशन। ये था प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन, और अगला जो रूल है वो है देखो अपना प्रिंसिपल ऑफ एडिशन। देखो प्रिंसिपल ऑफ एडिशन, देखो ये रूल क्या कहता है, इसको जरा हम समझें। देखो ये रूल कहता है प्रिंसिपल ऑफ एडिशन। देखो ये रूल कहता है जैसे मान लो आप एक पॉइंट ए पर खड़े हैं और ए से बी जाने के मान लो तीन रास्ते हैं और ए से सी जाने के मान लो चार रास्ते हैं, ठीक। मतलब दो काम है, एक काम है ए से बी जाना और दूसरा काम है ए से सी जाना। अब आपसे कहा गया कि या तो आप ए टू बी जाइए या फिर आप ए टू सी जाइए। मतलब आपसे कहा गया कि ए पर आप खड़े हैं, या तो आप ए से बी तक जाएंगे या आप ए से सी तक जाएंगे, या और आ गया और एंड नहीं। जैसे इसमें क्या था, इसमें ए से बी भी जाना था और बी से सी भी जाना था, दोनों काम करने थे एक के बाद एक, कंपलसरी था, ए से बी जाइए बी से सी जाइए, दोनों काम करने थे। यहां पर दोनों काम नहीं, दोनों में से कोई एक करना है, दोनों नहीं करने, कोई एक करना, और आ गया और। तो अब देखो जो हमारे टोटल वेज होंगे, टोटल वेज वो क्या होंगे, वो होंगे थ्री प्लस फोर यानी कि सेवन। यानी आप या तो ए से बी जाएंगे या फिर आप ए से सी जाएंगे। तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितने होंगे बोलो, थ्री प्लस फोर यानी कि सेवन होंगे, है ना। या तो आप ए से बी जाएंगे या फिर आप ए से सी जाएंगे, तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितने होंगे, थ्री प्लस फोर। यहां पर आप चीजों को ऐड कर रहे हैं, मल्टीप्लाई नहीं, क्योंकि यहां पर हमारे पास चॉइस है, आप दोनों में से कोई भी एक काम करेंगे, दोनों नहीं। मल्टीप्लिकेशन तब लगाते हैं जब दोनों काम करने हो। अब देखो यहां पर भी दो काम भी हो सकते हैं, तीन चार पांच कितने भी हो सकते हैं, यहां पर चीजों को ऐड करना है, मल्टीप्लाई नहीं। यहां पर चॉइस है और है। देखो ये बातें धीरे धीरे करके हमको और गहराई से समझ में आएंगी, क्योंकि इस टॉपिक में देखा जाए तो फार्मूले बहुत ज़्यादा नहीं हैं, ले-, लेकिन लॉजिक बहुत ज़्यादा है और दोनों बड़े टॉपिक हैं, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन ही बड़ा है और Probability बड़ा है। जैसे ये कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो बहुत ज़्यादा मतलब वेटेज कवर करते हैं। जैसे एक हमने पढ़ा functions, अब वो फंक्शन से लेकर के डिफरेंशियल कैलकुलस तक, है ना, और पूरा जो है टेंजेंट नॉर्मल तक, वो सब फंक्शन ही तो चला एक तरीके से, है ना। तो फंक्शन बहुत बड़ा टॉपिक था। फिर हमने देखा AOD बहुत बड़ा टॉपिक था, है ना, limit continuity differentiability देखो बहुत बड़ा टॉपिक था, ठीक है। अब उसी तरीके से परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन Probability बहुत बड़ा टॉपिक है। उसके बाद अभी और आएगा, जैसे complex numbers भी एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इंटीग्रल कैलकुलस भी पूरा बहुत बड़ा टॉपिक है। तो ये बड़े बड़े टॉपिक हैं। तो ये सब मिल करके अगर हम इनको अच्छे से पढ़ लें तो हमें जेईई क्वालिफाई करने से कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। देखो अब जैसे इसको जरा नोट करो, मैं आगे बताता हूँ कुछ और इंपॉर्टेंट बातें आपको।